Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? एम आई ऑडिबल? सही चल रहा है सब? ओके, तो आप जानते हैं स्टूडेंट, आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा platform है। अनअकैडमी का अगर आप Subscription लेते हो तो देखिए मेरे साथ साथ है ना आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। बेस्ट टीम है हमारे पास UPSC CSE कैटेगरी में। और ये भूगोल लक्ष्य 2023 हमेशा की तरह तीन बातें महत्वपूर्ण है। पहली बातें नोट्स बनाने हैं भाई, इसी पे सिलेक्शन होगा। सेकंड रिवीजन करना है और थर्ड, और सभी सब्जेक्ट में आपको सेम अप्रोच लगाना है और थर्ड आपको प्रैक्टिस करना है। जिस बच्चे ने ये काम कर लिया, चाहे हिस्ट्री हो, Geography हो, पॉलिटी हो, कुछ भी हो, है ना, एकमात्र मूल मंत्र यही है आपके सिलेक्शन का। तो भूगोल लक्ष्य 2023 ही हमारी सीरीज है। मेरा नाम है Naveen Tanwar, eight year teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, Geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट, जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। Online teaching experience more than 3000 hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar. इसी पे आपको मेरी सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन, Subscription लेना है, एडमिशन लेना है, उससे पहले कोई डाउट है, बातचीत करनी है, आप इधर मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ कम्युनिटी फीचर्स अनअकैडमी ऐप पर अवेलेबल है, वहां पे भी आपका कोई भी डाउट हो आप मुझसे बातचीत कर सकते हैं। और ये आज आखिरी दिन है बेटा 2024 के लिए जबरदस्त बैच लॉन्च हो रहे हैं हमारे। पिछले हफ्ते एक बैच लॉन्च हुआ था हिंदी में और लक्ष्य बैच था शायद वो, और अभी जो ये बैच लॉन्च हुआ है ये है आरंभ बैच, ठीक है। तो 2024 जिस बच्चे का टारगेट है, और 2024 का अगर हम प्रीलिम्स की बात करें तो आज से 2024 के लिए प्रीलिम्स के लिए 18 महीने बाद आपका प्रीलिम्स एग्जाम होगा। तो 18 महीने का ही Subscription ऑफर अनअकैडमी आपके सामने लेके आया। दो बड़ी बात है, इस बार मैसिव डिस्काउंट है, जबरदस्त डिस्काउंट दिया है अनअकैडमी ने। आप बोलेंगे सर प्रीलिम्स की बात नहीं, हमने तो मेंस तक की आप Subscription दो ना, तो ठीक है। अनअकैडमी कहता है ये लो 18 में 3 महीने फ्री दे दिया, 21 महीना, यानी कि 2024 का चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, कंप्लीट आपकी तैयारी होगी अनअकैडमी के साथ। डिस्काउंट है और 3 महीने का फ्री Subscription मिलेगा, चाहे आप प्लस ले लो चाहे आइकॉनिक ले लो। 18 मंथ का Subscription आप आइकॉनिक और प्लस कोई भी ले सकते हैं। अगर कॉम्बो लिया, प्लस कॉम्बो, ये इक्यासी हजार वाला अट्ठावन हजार तीन सौ उन्नीस में पड़ेगा और 3 महीने का फ्री। आइकॉनिक कॉम्बो लेंगे एक लाख पांच हजार वाला पिछहत्तर हजार छह सौ रुपए में पड़ेगा, 3 महीने फ्री। आपको बस नवीन वन रेफरल कोड लगाना है और ये ऑफर आज रात 12 बजे से पहले ही जिस बच्चे ने ये ऑफर कंज्यूम कर लिया उसको बेनिफिट है। उसके बाद वरना कल से आपको ये वाला प्राइस देना होगा। सुन लो भाई, कल से आपको अगर 18 महीने का लेना होगा तो ये देना होगा और एक लाख पांच हजार देना होगा। आज ये सिर्फ इतना है, आज रात 12 बजे से पहले। रेफरल कोड जरूर याद रखना, नवीन वन, सेम ऐसा ही अप्लाई करना है। आरंभ बैच है ये 2024 के लिए, इंग्लिश है, हिंदी इंग्लिश दोनों, पूरा सिलेबस होगा, टॉप एडुकेटर्स है, प्रीलिम्स मेंस का टेस्ट सीरीज है, प्राइस में छूट है। कल से ये शुरू हो चुका आरंभ बैच। जिन बच्चों को सी सेट बड़ा प्रॉब्लम लगता है, मात्र आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आप मेरा रेफरल कोड नवीन वन लगाओगे, टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा। ये आप सी सेट का एक्सक्लूसिव बैच ज्वाइन कर सकते हैं। बारह दिसंबर से शुरू हो गया है। उसके साथ ही जो बच्चा एक बार के में फीस नहीं दे सकता वो लोन के जरिए, बेटा एक साथ पैसा नहीं दे सकता तो अनअकैडमी कहता है हर महीने चुका देना, हर महीना, हर महीने चुका देना, ईएमआई पे लोन लेके चुका दो, पढ़ो लेकिन कुछ बनो। और ऐसी फैसिलिटी आपको कोई और देने वाला नहीं है। इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज है, हर महीने आप किश्तों में Subscription ले सकते हैं, और क्या चाहिए आपको। ये एक टेस्ट सीरीज और है, मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए की टेस्ट सीरीज है। मेरे रेफरल कोड से टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर रेफरल कोड नवीन वन लगाते हैं। वो बच्चे जो बहुत सिंसियर है दो हज़ार तेईस के एग्जाम को लेके एक टेस्ट सीरीज बेटा लगानी ही है, तो ये क्यों ना, कितनी सस्ती पड़ेगी, पचपन टेस्ट है, पचपन से ज्यादा पैंतालीस जीएस के, दस सी सेट के है, फिफ्टी टू परसेंट का ऑफ है आपको टेस्ट सीरीज पे दो हज़ार तेईस के लिए। और आईआरएमएस रेलवे के लिए जो अलग से upsc एग्जाम लेगा आईआरएमएस 2023, उसका बैच 18 दिसंबर से शुरू हो चुका है। upsc और गेट की टॉप फैकल्टीज है। मेरे रेफरल कोड से आप इसका भी Subscription ले सकते हो। आते हैं मुद्दा geomorphology पे। कल हम पढ़ रहे थे ज्वालामुखी, है ना, ज्वालामुखी पढ़ रहे थे ना। दो तरह की स्थलाकृतियां थी, आभ्यांतरिक स्थलाकृतियां और बाह्य स्थलाकृतियां। तो अगर मैं आपसे एक दो प्रश्न पूछूं तो क्या आप जवाब दोगे मुझे? जवाब दोगे? पहला प्रश्न मैं ये पूछना चाहता हूं कि अच्छा ये बात है, ये लो ऐसे कर लेते हैं, सिल व डाइक बाह्य ज्वालामुखी निर्मित, ज्वालामुखी निर्मित बाह्य स्थलाकृतियां है। यस और नो, क्या लगता है आपको? जल्दी से जवाब दीजिए।
क्या लगता है? नो। क्यों? एक सेकेंड, एक सेकेंड रुको भाई, आपके कमेंट्स नहीं दिख रहे मुझे। ओके अब ठीक है। नो। चलो एक और मैं पूछता हूं आपसे, एक मैं स्टेटमेंट पूछना चाहता हूं आपसे, एक स्टेटमेंट पूछना चाहता हूं बेटा, सुन लो। स्टेटमेंट है, कथन है ये, कथन, कथन ए, आइसलैंड ज्वालामुखी रूप से, आइसलैंड में ज्वालामुखी रूप से सक्रिय क्षेत्र है, कारण यह मध्य अटलांटिक कटक के ऊपर अवस्थित है। ऑप्शन ए, ए व आर दोनों सही, आर ए की सही व्याख्या। बी, ए व आर दोनों सही, आर ए की सही व्याख्या नहीं। तीसरा सी, ए सही व आर गलत, डी ए गलत आर सही। क्या लगता है आपको, बताओ मुझे।
ये क्या हो गया? मैंने तो क्या सोचा था और ये क्या हो गया? मुझे लगा था कि सब बच्चे सही जवाब देंगे। अरे भाई ये तो खेल ही पलट गया, पूरा पूरा का पूरा खेल पलट गया भाई। आपने तो क्या कर दिया। मैक्सिमम बच्चों का जवाब आ रहा है डी, ए गलत, आर सही। ये जवाब दे रहे हो आप। You want to know right answer? चलो लगाते हैं तुक्का। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो, अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में लगा दागा, चोर निकल के भागा। यस, सही बात है, इसी वजह से डी आंसर आ रहा है आपका। अब डी आने का मुझे सही कारण पता चल गया, डी आने का सही कारण पता चल गया, तो ये चोरा चोरी नहीं चलेगी। ए इसका सही उत्तर है, सही उत्तर है ए। अब मुझसे पूछो सर ऐसा कैसे हुआ? आपने आइसलैंड में तो बर्फ है, आइसलैंड में तो बर्फ है और बर्फ पे ज्वालामुखी कैसे करा रहे हो सर? आप भी कैसी कैसे बातें कर रहे हो? पूछो मुझसे, मुझसे पूछो कि सर ए उत्तर कैसे हुआ, पूछोगे? ए उत्तर कैसे हुआ? हम बताते हैं आपको कैसे हुआ। सुन लो बेटा, सुन लो, सुन लो। अरे भाई ये क्या हो गया? सुनते नहीं हो मेरी, इसलिए समझते नहीं हो, ढंग से पढ़ते नहीं हो, रिवीजन नहीं करते, सारी समस्या उसी की वजह से हुई है। सारी समस्या की जड़ आपका रिवीजन ना करना है भाई, रिवीजन ना करना ही समस्या है। यहां कहीं आपका आइसलैंड है, ये कहीं आइसलैंड है, कुछ ऐसे मान लो, ठीक है, दिस इज आइसलैंड, ओके।
आइसलैंड है, यहां पे है मध्य अटलांटिक कटक, मध्य अटलांटिक कटक इधर जा रहा है, एक प्लेट इधर जा रही है, मध्य अटलांटिक कटक है बेटा, मध्य अटलांटिक कटक, प्लेट एक इधर जा रही है, एक इधर जा रही है, मैग्मा बाहर निकल के आ रहा है, आधा मैग्मा इधर आधा मैग्मा इधर जमा हो गया, ठीक है। और आपका आइसलैंड इस मध्य अटलांटिक कटक के ऊपर ही है। तो अगर मैंने कहा था, मेरा स्टेटमेंट क्या था, आइसलैंड में ज्वालामुखी के रूप से सक्रिय क्षेत्र है, है, यस है भाई है, हाँ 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 है। क्यों है? उसका एक कारण यह है कि यह मध्य अटलांटिक कटक के ऊपर है, इसलिए कारण है। दूसरा एक कारण तो यह है बेटा, एक कारण तो यह है ये ज्वालामुखी रूप से एक्टिव है, ज्वालामुखी रूप से एक्टिव है। पहला कारण था, पहला कारण क्या बताया मैंने? पहला कारण बताया कि ये मिड अटलांटिक रिज के ऊपर है, मिड अटलांटिक रिज के ऊपर है। एक और कारण लिख लो, एक और कारण लिख लो यहां पे, ये हॉटस्पॉट के ऊपर पड़ता है, ये हॉटस्पॉट के ऊपर पड़ता है। अब ये हॉटस्पॉट तो सर हमने एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में पढ़ा था, तो ये एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी वाला हॉटस्पॉट नहीं है। ए, मुझे जब जिस दिन मैं आपको भूकंप पढ़ाऊंगा ना, उस दिन ये ये वाला टॉपिक भी उसी दिन बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। आज भी बता देंगे, आज की क्लास में जैसे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, भूकंप और ज्वालामुखी टॉपिक के अंदर ये कवर हो जाएगा। तो अगर ये हॉटस्पॉट भी लिखा होता तब भी ठीक था, अगर ये मिड अटलांटिक रिज लिखा है तब भी ठीक है, दोनों के ऊपर ही है भाई ये आइसलैंड आपका। समझ में आया? अब भाई साहब ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछ लिया तो मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर यूपीएससी यही क्वेश्चन पूछ लेता है तो मैं क्या कर सकता हूं? अगर यूपीएससी ये क्वेश्चन पूछ लेता है तो पूछ ले, हमारे पास जवाब है। इसलिए मैं बोलता हूं थोड़ा लॉजिक लगाओ बेटा, कॉमन सेंस लगाया करो। जब मैंने आपको मिड अटलांटिक रिज पढ़ाया है, पढ़ाया है या नहीं पढ़ाया, तो थोड़ा सा सोच लेते कि आइसलैंड की लोकेशन किधर है। आइसलैंड में हमेशा आपने समय समय पे सुनते रहते हो कि ज्वालामुखी विस्फोट हो गए आइसलैंड के अंदर। आइसलैंड जहां बर्फ है वहां ज्वालामुखी नहीं होगा, ये किसने बोला आपको? अरे भाई बर्फ, बर्फ का होना लैटिट्यूड पे और वहां के क्लाइमेटिक कंडीशन से रिलेटेड है, और ज्वालामुखी पृथ्वी के आंतरिक उससे रिलेटेड है।
मुझे पता है आप में से बहुत सारे बच्चों ने सोचा कि आइसलैंड में तो आइस मिलेगा, आइसलैंड में है बर्फ, और जहाँ बर्फ है, है ना, जहाँ बर्फ है वहाँ ज्वालामुखी कैसे हो सकता है? क्या आपने ये नहीं पूछा बर्फ के होने के दो कारण हो सकते हैं, या तो उसका अक्षांश हो सकता है और या वहाँ की जलवायु हो सकती है। लेकिन ज्वालामुखी का फटना ना तो उसके अक्षांश से जुड़ा हुआ है और ना ही जलवायु से जुड़ा हुआ है। कभी परतें खोलने की कोशिश करो, खोलते हो कभी ऐसे परते, फिर बोलोगे कॉमन सेंस नहीं है। कॉमन सेंस लगाओ उसको, थोड़ा डीप रूटेड जाओ बेटा, एक एक शब्द के पीछे की कहानी जानने की कोशिश करो। इधर एल्टीट्यूड भी मैटर करेगा, एल्टीट्यूड, तुंगता, तुंगता भी मैटर, लेकिन ज्वालामुखी ना तो एल्टीट्यूड से, भाई ज्वालामुखी को अगर हिमालय की चोटी पे 8848 मीटर की ऊंचाई पे एवरेस्ट पे जाके फटना होगा ना, तो वो फटेगी, अंतर्जात बल काम करेगा उसमें। ठीक है, आया समझ में? <clears throat> चलो ऐसे करते रहो, नॉलेज के साथ, ज्ञान के साथ एक्सपेरिमेंट करते रहो। मैं कहता हूँ ज्ञान को, मैं तो कह रहा हूँ बेटा वो शब्दों में लिखे गए हैं, वो किताबों में लिख दिए गए, लेकिन किताबों में लिख दिए गए वो कारण बता दिए गए, वो प्रभाव बता दिए गए, लेकिन वो जो कारण और प्रभाव, हर किताब का अपना एक लिमिटेशन है, कितने लॉजिक्स को डालेगी। आपको बेसिक कंसेप्ट बता दिया, बाकी बोला यार एक्सपेरिमेंट करो, खुद का दिमाग चलाओ। चलो हो गया, आज का डोज हो गया। आ जाओ, आ जाते हैं टॉपिक पे, ज्वालामुखी का वर्गीकरण। कल हम ज्वालामुखी ही पढ़ रहे थे, कल हमने देखा था ज्वालामुखी से निर्मित स्थलाकृतियां थी, तो मुझे लगा आज ज्वालामुखी का टॉपिक कंप्लीट ही करा देता हूं। तो ज्वालामुखी हमने देख लिया था, ज्वालामुखी से निर्मित स्थलाकृतियां दो तरह की थी। हम कल जो टॉपिक था, कल वाला टॉपिक था ज्वालामुखी निर्मित स्थलाकृतियां, ज्वालामुखी से निर्मित स्थलाकृतियां, निर्मित स्थलाकृतियां ये दो तरह की थी, आभ्यांतरिक थी और बाह्य थी, हमने सब देख लिया था, ठीक है। आज हम देखते हैं सर ये ज्वालामुखी कितने तरह के होते हैं, जरा आज थोड़ा सा ये भी बता दो। तो ज्वालामुखी का वर्गीकरण बेटा दो बेस पे कर सकते हैं, एक तो उनकी एक्टिविटी के बेस पे, वो सक्रिय है, असक्रिय है, मर चुकी है, है ना, या टाइगर जिंदा है, उस टाइप का। तो सक्रिय है, प्रसुप्त है या विलुप्त या मृत प्राय ज्वालामुखी है, ये उसको क्रियाशीलता के आधार पे बांटा। सेकंड, हमने उसका जो ज्वालामुखी के अंदर उद्गार होता है, जो मैग्मा बाहर आता है लावा के रूप में, उस उद्गार के आधार पे हमने बोला केंद्रीय उद्गार वाला ज्वालामुखी और दरारी उद्गार वाला ज्वालामुखी। तो ये है क्या, कैसे, क्यों, कब, किसको हम सक्रिय बोलेंगे, किसको प्रसुप्त बोलेंगे, किसको डेड बोलेंगे, किसको हम केंद्रीय उद्गार वाला बोलेंगे और किसको दरारी उद्गार वाला बोलेंगे। आज की क्लास में हम ये सब जानेंगे और बहुत ही अद्भुत और जबरदस्त क्लास होने वाली है। तो ये लीजिए, जैसे ये ज्वालामुखी है बेटा, दिख रही है आपको? अरे भाई ये ज्वालामुखी दिखती है क्या? ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है ना, ये क्रेटर है, बाहर निकला, ये क्या निकल रहा है सर? गैस। तो सर लावा कब निकलेगा? ये तो धुआं ही धुआं निकला है, दिख रही है आप सभी को? तो ज्वालामुखी से जो निकलने वाले पदार्थ है बेटा, पदार्थ मटेरियल, उसको हम तीन कैटेगरी में, मतलब ये ज्वालामुखी है, इससे बाहर जो भी निकल रहा है इसको हमने तीन कैटेगरी में निकला रखा है। पदार्थों को हमने रखा है तीन श्रेणी में, थ्री, तीन, थ्री कैटेगरी के यहां से पदार्थ। मतलब जब ज्वालामुखी का विस्फोट हो रहा है ना बेटा, या ज्वालामुखी इरप्शन हो रहा है, विस्फोट भी ना हो रहा है, इरप्शन हो रहा है, तो यहां से क्या क्या निकलेगा, है ना? हीरे मोती निकलेंगे। अरे हीरे मोती है ना, सबको सब कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चाहिए। चलो, तो पदार्थों की तीन श्रेणी है, फर्स्ट कैटेगरी, सेकंड कैटेगरी और थर्ड कैटेगरी। फर्स्ट कैटेगरी, तीन कैटेगरी बता दिया ना बेटा मैंने, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। पदार्थ की तीन कैटेगरी है ज्वालामुखी से निकलने वाला। पहले में है गैस और जलवाष्प। गैस और जलवाष्प, जलवाष्प भी अपने आप में गैस का ही एक रूप है, ठीक है, गैस और जलवाष्प। तो ये कहता है, सुनो, ये कहता है जो गैस और जलवाष्प है ना बेटा, इसमें से जो जलवाष्प है, ये जो वाष्प है, जो ये वाष्प है, ये वाष्प ही है 60 से 90 परसेंट। अगर गैसियस कंपोजिशन देखे तो 60 से 90 परसेंट इसके अंदर वाष्प ही निकलेगा, 60 से 90 परसेंट। और क्या निकलेगा? कार्बन डाइऑक्साइड। बाकी गैसेस में क्या निकलेगा? कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड।
ओके, नाइट्रोजन निकलेगी, नाइट्रोजन गैस, उसके बाद सल्फर डाइऑक्साइड निकलेगा, सल्फर डाइऑक्साइड ये निकल रहा है आदि, चलो आदि, ये तो निकलता है गैस। फर्स्ट कैटेगरी का है गैस और जलवाष्प। सेकंड कैटेगरी के मटेरियल कौन से है, पदार्थ कौन से है, इसमें निकलते विखंडित पदार्थ, विखंडित पदार्थ, विखंडित पदार्थ। विखंडित पदार्थ का मतलब चट्टानों के टुकड़े हैं, चट्टानों के टुकड़े, है ना, छोटे भी हो सकते हैं, बड़े बड़े भी हो सकते हैं, छोटे से लेके बड़े आकार के हो सकते हैं। थर्ड निकलता है बेटा लावा, जो मैग्मा है ना, मैग्मा जब बाहर आ जाता है वो लावा, लावा। तीन चीज निकलती है। पहले क्या निकलेगा बेटा? गैस। सेकंड क्या है? विखंडित पदार्थ, और थर्ड क्या है? लावा। तो शुरुआत हो रही है गैस से, कई बार गैस के साथ ही कंकड़ पत्थर भी बाहर आ जाते हैं, विखंडित पदार्थ या चट्टाने, और उसके बाद आपका लावा। चलेगा? आया समझ में? जल्दी से बताओ, ये समझ में आया आप लोगों को? सर जी 2025 क्या है? 25 वाले भी आ गए क्या? के लिए आप YouTube पर ज्योग्राफी मेंस की क्लास लाएंगे? लाएंगे बेटा, 25 तो बहुत दूर है, है ना। चलो तो अब हम देखते हैं क्रियाशीलता के आधार पे। पहले हम ये देख लेते हैं क्रियाशीलता के आधार पे ज्वालामुखी कितनी तरह की होती है, सक्रिय, प्रसुप्त और प्रसुप्त और विलुप्त। तो सक्रिय वाली को देख लेते हैं, एक्टिव वोल्केनोज कौन से है। एक्टिव वोल्केनोज मतलब वो उनके अंदर, उनके अंदर क्या है, लगातार विस्फोट और ज्वालामुखी पदार्थों का उद्भेदन हो रहा है। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी में प्राय विस्फोट होते रहते हैं, उद्भेदन यानी कि इरप्शन होता रहता है, इरप्शन, गैस, जलवाष्प, विखंडित पदार्थ निकलते ही रहते हैं। और इनका जो मुख है, माउथ है जो इनका, हमेशा खुला रहता है, एक्टिव है बेटा, ये माउथ हो गया ना।
ठीक है, खुला ही है, निकलता ही रहेगा, गैसेस निकल रही है, ओके, या पदार्थ निकल रहे हैं, विखंडित पदार्थ, या बाद में आपका मैग्मा जो लावा के रूप में बाहर निकल जाएगा। तो समय समय पर इनसे लावा, ओके, धुआं, अन्य पदार्थ निकलते रहते हैं और शंकु का निर्माण होता है। शंकु का निर्माण, देखो बेटा दो चीज मैं आपको बता देता हूं, आगे आज की क्लास में आगे भी बताऊंगा। जो ज्वालामुखी से निकलने वाला जो लावा है, जब वो बाहर आता है, वो दो कैटेगरी में हो सकता है, है ना। एक वो सुनो, एक वो पतला हो सकता है, पतला है ना, फ्लूइड की तरह दूर तक फैल जाएगा। एक हो सकता है वो चिपचिपा और गाढ़ा, दो कैटेगरी में हो सकता है। तो वो कैसे हम डिसाइड करेंगे, उसमें हम देखेंगे सिलिका का कंटेंट, सिलिका की मात्रा। अगर सिलिका की मात्रा कम है, सिलिका की मात्रा कम है तो वो लावा होगा पतला, अगर सिलिका की मात्रा अधिक है तो वो होगा गाढ़ा। अब इसने बोला शंकु का निर्माण होगा। शंकु मतलब ये सपोज करो ये वोल्केनो था, सपोज करो ये वोल्केनो है, सुनो इसको, इसकी भी कहानी सुनो। ये कहता है ये वोल्केनो है, अगर इसमें सिलिका की मात्रा कम होती तो पतला होगा, बाहर निकलेगा, दूर दूर तक फैल जाएगा, दूर दूर तक चला जाएगा। अगर ये गाढ़ा होगा तो क्या होगा बेटा, गाढ़ा होने से क्या होगा इसके साथ प्रॉब्लम, गाढ़ा होने से इसके साथ प्रॉब्लम होगी, यहां से निकलेगा और साइड में जमा होना शुरू हो जाएगा, यहीं पे साइड बाय साइड जमा होना शुरू हो जाएगा, साइड बाय साइड जमा होना शुरू हो जाएगा, दूर तक नहीं फैलेगा। तो डिपेंड करेगा उसका लावा का, उस मैग्मा का कंपोजिशन क्या है। ये बात आई समझ में? बाकी आगे आने वाली क्लास में, अभी आज की ही क्लास में आपको ये कंपोजिशन के बेस पे थोड़ा और बारीकी से मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो ऐसे ऐसे कुछ वॉल्केनोज है, एटना है, सिसिली है भूमध्य सागर के अंदर। चलो तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये बेटा रेशे ऐसे लग रहा है ना जैसे किसी ने रेशे निकाल दिए हो। कभी देखने का मौका मिले तो कभी हवाई द्वीप जाओ, मेडिटेरेनियन सी के अंदर जाओ, कुछ ऐसे एक्टिव वॉल्केनोज मिलेंगे आपको कि देख के दिल आनंदित हो जाएगा। दूर से देखोगे तो लगेगा अरे क्या वास्तव में क्या अद्भुत नजारा है।
प्रसुप्त ज्वालामुखी, पहला वाला एक्टिव हो गया, जिसके मुंह से एक्टिव क्या था, जिसके अंदर से लावा, गैस, धुआं निकलता ही कभी कभी रेगुलर निकलता रहता है। प्रसुप्त मतलब डोरमेंट है ना, सोया हुआ है। सोया हुआ का मतलब काफी लंबे टाइम से उसके अंदर कोई इरप्शन नहीं हुआ, वो आराम मुद्रा में है, प्रसुप्त है। हमें पिछले आ, काफी सालों से, सैकड़ों सालों से वहां कोई एक्टिविटी देखने को नहीं मिली, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रसुप्त। लेकिन लेकिन हम उद्गार की संभावना को नकार नहीं सकते। प्रसुप्त का मतलब सोया हुआ है लेकिन कब जाग जाए पता नहीं। ये तो ये तो एक्टिव फॉर्म में है, ये एक्टिव फॉर्म में है, ये एक्टिव फॉर्म में, ये एक्टिव फॉर्म वाले वो बच्चे हैं, एक्टिव वॉल्केनोज वो बच्चे हैं जिनका टारगेट 2024 है तो अभी से जाग गए, या जिनका 2023 टारगेट था तो वो जून जुलाई के आसपास से जाग गए थे। उनको पता है यार लगातार काम करना पड़ेगा। आप में से कोई प्रसुप्त फॉर्म के एस्पायरेंट है, वो अभी फरवरी के फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन आएगा तब जागेंगे। अरे लक्ष्मीकांत कहां से, पॉलिटी कहां से पढ़े, हिस्ट्री कहां से पढ़े, ज्योग्राफी कहां से पढ़े, एनवायरनमेंट, इकोनॉमी, सर कुछ समझ नहीं आ रहा, कॉन्फिडेंस लूज हो गया। तो भाई आप डोरमेंट टाइप के हो तो मैं क्या करूं, ये है ना एक्टिव वालों का एग्जाम है ये। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी में दीर्घकाल से, अभी तो शादियों का सीजन चल रहा है सर, जिंदगी में देखो सर UPSC के तो छह अटेम्प्ट मिले हैं जनरल कैटेगरी में, बाकी रिजर्व के एक्स्ट्रा अटेम्प्ट है। अभी मेरे मासी के लड़के की शादी है, उसकी तो जिंदगी में एक ही बार होगी सर, आप बताओ, वह जिंदगी में एक बार शादी होगी, मैं वो अटेंड करूं या मैं UPSC का एग्जाम दूं? आईएएस भी बनना होगा तो एक ही बार बनोगे, ठीक है। और कामयाब नहीं हुए तो भाई समय बड़ा खराब है ना, दूसरों की ही शादी अटेंड करते रहोगे फिर। तो दीर्घकाल से उद्भेदन नहीं हुआ किंतु उद्भेदन की संभावना बनी रहती है। चलो, कभी कभी अचानक सक्रिय हो जाएंगे, आएगा नोटिफिकेशन आएगा तब सक्रिय हो जाएंगे। तो जैसे जापान का फ्यूजियामा, इटली का विसुवियस, इंडोनेशिया का क्राकाटाओ, ये सब प्रसुप्त ज्वालामुखियों के उदाहरण है। लेकिन ये ऐसे है भाई, ये वैसे तो सोए हुए हैं, ये वैसे तो सोए हैं, लेकिन अगर ये जाग गए तो विस्फोट बड़ा करेंगे, है ना। मात्र तीन महीने पढ़ के बना आईएएस।
ऐसे भी तो आएंगे। मात्र 19 दिनों में निकाली मुख्य परीक्षा, है ना, मात्र 19 दिनों में निकाली मुख्य परीक्षा। अब भाई ये इतना बड़ा महारथी कैसे हो सकता है, मुझे नहीं समझ में आया, है ना। 19 दिनों में मुख्य परीक्षा को कोई कैसे निकाल सकता है? मतलब मैं इस दावे को बिल्कुल झूठा मानूंगा कि किसी ने कभी upsc पढ़ाई नहीं और उसने 19 दिन पढ़ा और उसकी इंटरव्यू कॉल हो गई। असंभव सी बात है ये। क्या उसकी वजह रही होगी, जानने की कोशिश करेंगे। इंस्टेंट आईएएस। फिर आ गए मृत ज्वालामुखी, है ना, ये मर चुके हैं, है ना, इनमें विस्फोट बंद हो चुका है और भविष्य में भी कोई संभावना नहीं है। ओके, और इनका जो मुख है वो गहरा, कालांतर में एक झील में, मतलब जो क्रेटर था उसमें पानी वानी जमा हो गया, बाद में वो झील भी बन गई और उधर आप जाके नाव चला रहे हो, ठीक है, और उसमें बैठ के कंकड़ पत्थर मार रहे हो और उसके ऊपर पेड़ भी उग जाते हैं। कैसा होगा सर ये डेड वोल्केनो दिखाओ जरा, हम देखना चाहते हैं। ये देख लीजिए, ये डेड वोल्केनो है, ये यहाँ एक्टिविटी नहीं है और भविष्य में होने की संभावना भी लगभग नगण्य है। तो ये कभी जल वल से भर जाएगा तो यहाँ क्रेटर झील बन जाएगी, ये पेड़ पौधे उग जाएंगे, यहाँ आप आराम से बैठ के इसमें पत्थर फेंक सकते हो, ठीक है। चढ़ोगे कैसे इसके ऊपर? चढ़ने का रास्ता कहाँ है भाई? ऐसे ही चढ़ना होगा भाई, भाग भाग के चढ़ोगे, सीढ़ी लगाकर चढ़ जाओगे। अब आया उद्गार के आधार पे, इरप्शन के बेस पे, on the basis of eruption, on the basis of eruption. तो on the basis of eruption मैं आपको दिखाता हूं। इरप्शन जब वो उद्गार होगा बेटा, उद्गार एक बार देख लीजिए उद्गार कैसे होता है। ये देखो उद्गार ऐसे होगा, या तो यहां से मैग्मा चैम्बर, जहां से मैग्मा आ रहा है, ये सीधा एक सेंट्रल वेंट है या वोल्केनिक पाइप है, इससे बाहर आया और निकल गया, ठीक है। केंद्रीय उद्गार वाले, तो इसको देखते हैं अभी। इन ज्वालामुखी में उद्गार एक संकरी नली या द्रोणी के सहारे छिद्र के बाहर आएगा। संकरी नली या द्रोणी के बाहर सहारे छिद्र के द्वारा बाहर निकल के आएगा ये। ओके, तो इन ज्वालामुखी में उद्गार एक संकरी नली और द्रोणी के सहारे छिद्र से बाहर प्रकट होता है। जहां कहीं भी इन्हें कमजोर भूपटल मिलता है उसको तोड़कर बाहर निकल जाएंगे बेटा, है ना। और भयंकर ध्वनि, है ना, साउंड, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ब्लास्ट, जैसे भयंकर ब्लास्ट हो गया हो, विस्फोट हो गया हो, विस्फोट की आवाज आएगी इसमें, और पैदा करते हुए तीव्रता से धरातल पर फूट पड़ जाता है। बेटा जो विस्फोट होता है ना, विस्फोट, सपोज करो, सुन लो, ये इसका, ये ज्वालामुखी है, ये सेंट्रल पाइप है, अब गैसेस है इसके अंदर, जलवाष्प है, ओके, गर्म हो रही है, और यहां से इसका ये माउथ बंद है, माउथ बंद है बेटा, लगातार गैस का प्रेशर बन रहा है। प्रेशर कुकर फट जाते हैं ना बेटा, कई बार प्रेशर कुकर फट जाते हैं, सेम वही कहानी ये मान के चलो। लगातार लगातार क्या होगा, गैस का संचयन होता जाएगा और अचानक से क्या करेगा, इसको तोड़ के बाहर निकल जाएगा। तो ध्वनि पैदा करता हुआ और तीव्रता से धरातल पर फूट पड़ता है। और ये केंद्रीय उद्गार वाले जो ज्वालामुखी होते हैं, इनको बेसिकली हमने सिक्स कैटेगरी में डिवाइड किया है। कितनी कैटेगरी डिवाइड की है इसकी? सिक्स कैटेगरी है बेटा, सिक्स। ओके, तो सिक्स कैटेगरी कौन सी है? हवाइन तुल्य, स्ट्रम्बोली तुल्य, वल्केनियन तुल्य, पीलियन तुल्य, विशुवियस तुल्य या प्लीनियन तुल्य, और सेकंड है आइसलैंड तुल्य। आइसलैंड वाला समझ गए ना बेटा? आइसलैंड वाला ज्वालामुखी मैंने बताया था, दो कारण हो सकते हैं यहाँ पे एक्टिविटी के, एक तो मिड अटलांटिक रिज के ऊपर है, दूसरा हॉटस्पॉट के ऊपर है। हॉटस्पॉट क्या होता है वो बताने वाला हूं मैं, डोंट वरी। तो छह प्रकार के ये आपके ज्वालामुखी है। अब आप मेरे से पूछोगे सर इनमें सबसे ज्यादा डेंजरस कौन सा है और सबसे ज्यादा शांत प्रकार का कौन सा है? सब के सब ज्वालामुखी एक जैसे नहीं होते बेटा। ये देख लो, मैं आपको दिखाता हूं। जैसे ये हवाई तुल्य वाला ज्वालामुखी है, हवाई तुल्य, जैसे ज्वालामुखी के बेटा टाइप है, टाइप किस आधार पे हमने बोला कि ये कितना ज्यादा विस्फोटक है, है ना, इसके अंदर जो निकलने वाला जो लावा है गाढ़ा होगा या पतला होगा, उसके बेस पे हमने इसको कैटेगराइज किया है। तो पहला टाइप है हवाई तुल्य। हवाई जानते हो, हवाई आइलैंड, पैसिफिक ओशियन, संयुक्त राज्य अमेरिका, हाँ वही हवाई है, वही हवाई है। तो इस टाइप का शांत उद्गार होगा, शांत मतलब पीसफुली, मैग्मा आराम से बाहर निकलता रहेगा, किसी को कोई तकलीफ नहीं देगा। शांत टाइप का, कम विस्फोटक है, कोई उससे ज्यादा ऐसा नुकसान होने की संभावना नहीं है। ओके, तो अगर मैं एक एक करके सबके बारे में दो दो लाइन लिखवाता रहता हूं। हवाई की बात कर रहे हैं, हवाई में क्या होगा?
शांत उद्गार है, कम विस्फोटक है। और बेटा इस पे डिपेंड करेगा ये इसका कारण क्या है, शांत उद्गार क्यों है और इस विस्फोटक कम क्यों है। पहला कारण तो है लावा पतला है, लावा पतला है और गैसों की तीव्रता यहां पे कम है, सॉरी गैसों की तीव्रता कम है, शांत उद्गार और गैसों की तीव्रता कम। तो हवाई वाला कैसा है, शांति प्रिय है। पैसिफिक ओशन में इससे इतना घबराने वाली बात नहीं है। ये हवाई की बात हो गई। सेकंड आया स्ट्रम्बोली, स्ट्रम्बोली तुल्य, स्ट्रम्बोली लिखते जाना बेटा, इसको साथ के साथ लिखते जाना। मैं इधर खड़ा हूं, लिख लो फटाफट लिख लो, फिर दूसरे को लिखवाता हूं, जल्दी से लिखिए। ठीक है। अब जो ये स्ट्रम्बोली वाला है, ये हवाई की तुलना में स्ट्रम्बोली की बात कर रहे हैं बेटा, सेकंड वाले की। ये पहला वाला है हवाई, दिस इज फर्स्ट हवाई, अब ये सेकंड है स्ट्रम्बोली। ये कहते हैं स्ट्रम्बोली हवाई की तुलना में थोड़ा ज्यादा, ये क्या है, ये थोड़ा ज्यादा यहां गैसों की तीव्रता थोड़ा ज्यादा है, है ना। तो ये हवाई की तुलना में तीव्र है, हवाई की तुलना में गैसों की तीव्रता अधिक, अधिक विस्फोटक, हवाई की तुलना में अधिक विस्फोटक है। ओके, और, और ये मिलता कहां है? ये बेसिकली भूमध्य सागर के अंदर, भूमध्य सागर के अंदर सिसली द्वीप है बेटा, सिसली द्वीप। इस सिसली द्वीप के उत्तर में, इस सिसली द्वीप के उत्तर में एक लिपारी द्वीप है, इसके उत्तर में लिपारी द्वीप, वहां पे ये आपका स्ट्रम्बोली तुल्य ज्वालामुखी है।
बेटा लावा जितना ज्यादा चिपचिपा और जितना ज्यादा गाढ़ा होगा, याद रखना बेटा, लावा जो मैग्मा बाहर निकल रहा है लावा के फॉर्म में, वो लावा जितना ज्यादा चिपचिपा और गाढ़ा होगा, चिपचिपा प्लस गाढ़ा होगा, है ना, आ, उस ज्वालामुखी के उतने ज्यादा विस्फोटक होने की संभावना, विस्फोटकता उसकी बढ़ जाएगी। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? कोई बता सकता है? घर के अंदर प्रेशर कुकर देखा है? प्रेशर कुकर, और नीचे से उसमें फ्लेम लगा दो, है ना, गैस जला दो और उसका प्रेशर रिलीज मत होने दो, ठीक है, ज्यादा विस्फोटक हो जाएगा या नहीं? तो जब लावा क्या होता है, चिपचिपा और गाढ़ा हो जाएगा। सपोज करो ये ये ज्वालामुखी का मुख है, है ना, अब लावा बाहर निकला और यहां आके जम गया, है ना, चिपचिपा था और गाढ़ा था, इसने इसको ब्लॉक कर दिया। अब अंदर से तो मैग्मा, गैस, है ना, जलवाष्प ये अपना प्रेशर मारने की कोशिश करेगी। अब वो जब तक उतना प्रेशर नहीं हो जाएगा कि इसको तोड़ सके, और जैसे ही प्रेशर ज्यादा होगा इसको ब्लास्ट करके तोड़ के बाहर निकल जाएगा। ठीक है, अब तीसरे वाले को लिखते हैं वल्केनियन तुल्य। थर्ड वाले को, थर्ड वाले को देखते हैं वल्केनियन टाइप। वल्केनियन टाइप क्या कहता है? एक बार क्लास लाइक कीजिए। कितनी बार बोला हुआ है भाई, मैं भूल जाता हूं, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप क्लास लाइक नहीं करोगे। क्लास को लाइक कीजिए, तभी चलेगी भाई आगे की क्लास। मैं पढ़ाऊंगा ही नहीं, वल्केनियन वाला मैं पढ़ा ही नहीं रहा, ये ब्रेक लगा दिए मैंने। लाइक कीजिए। हवाई तुल्य बेटा पैसिफिक ओशन के अंदर मिलेगा, हवाई आइलैंड का नाम सुना होगा आपने।
डन। तीसरा आ गया बेटा वल्केनियन टाइप। वल्केनियन टाइप ये क्या है बेटा? ये कहता है इसका जो लावा है, वल्केनियन टाइप का जो लावा है, थर्ड की बात कर रहे हैं, इसका लावा गाढ़ा प्लस चिपचिपा है। तो जब लावा गाढ़ा और चिपचिपा होगा तो क्या होगा बताइए? चिपचिपा होगा तो विस्फोटक प्लस भयंकर, दोनों टाइप का होगा ये। ओके, और ये भी जो वल्केनियन टाइप भी बेसिकली बेटा कहां मिलता है? ये भूमध्य सागर, भूमध्य सागर में मिलेगा। भूमध्य सागर के अंदर वही लिपारी आइलैंड के अंदर ये वाले वोल्केनोज मिलते हैं। लिपारी जो आइलैंड है भूमध्य सागर के अंदर है, लिपारी द्वीप, उस पे ये मिलेगा। ठीक है, फिर आया Pelian type, fourth Pelian type. जो ये पीलियन टाइप का है बेटा, ये वाला, इस पे तीन सितारे लगा लो, है ना, ये पीलियन टाइप है। ये पीलियन टाइप सबसे ज्यादा विनाशकारी है, सबसे अधिक विनाशकारी, सबसे अधिक विनाशकारी। ओके, और विस्फोटक है ये, पीलियन टाइप का है ये। इधर इधर गैसों की तीव्रता अधिक है, गैसों की तीव्रता, गैसों की तीव्रता अधिक है इसमें। ओके, तो अब आप बताओ, यहां पे आप खुद ही बताओ मुझे, यहां पे लावा पतला होगा या गाढ़ा? आपको क्या लगता है, इधर लावा पतला होगा या गाढ़ा होगा?
गाढ़ा होगा बेटा, है ना। और जो इसका एग्जाम्पल मिलता है, जो पश्चिमी द्वीप समूह है, पश्चिमी द्वीप समूह, पश्चिमी द्वीप समूह पे मार्टिनिक द्वीप है, है ना, मार्टिनिक द्वीप, वहां पे पीली टाइप का जो वोल्केनो है उसके नाम पे इसका पीलियन टाइप का वोल्केनो हो गया। ओके, जो ये आपका वल्केनियन टाइप है ना बेटा, इसके, इसकी एक विशेषता है, वल्केनियन टाइप की एक विशेषता है। वल्केनियन टाइप की एक विशेषता यह है कि जब यहां के ज्वालामुखी से जब लावा का उद्गार होता है, जब लावा उद्गार होता है तो वो क्या करता है, फूल गोभी के आकार की संरचना बना लेता है। फूल गोभी जानते हो? फूल गोभी, अरे भाई सर्दियों का सीजन है, खा रहे होंगे ना अभी आप। तो फूल गोभी के आकार के ज्वालामुखी का अंदर जो डस्ट है उससे फूल गोभी के आकार के बादल बनेंगे, फूल गोभी आकार के बादल। यस, फूल गोभी कहां पे है बेटा? इस तीसरे वाले का, वल्केनियन टाइप में, वल्केनियन टाइप में। नेक्स्ट आया नंबर पांच है विसुवियस, विसुवियस टाइप का ज्वालामुखी, विसुवियस ये वाला, इसको, इसका नाम दूसरा है प्लीनियन टाइप ज्वालामुखी भी है, प्लीनियन टाइप। तो ये जो विसुवियस है बेसिकली ये विसुवियस है ना बेटा, ये विसुवियस इसी टाइप का एक तरह से वल्केनियन टाइप का ही है, वल्केनियन टाइप का ही है ये एक तरह से। इसमें भी, इस विसुवियस के अंदर भी क्या होगा, इस विसुवियस के अंदर भी जो ज्वालामुखी उद्गार होगा, यहां पे भी फूल गोभी के आकार के बादलों का निर्माण होगा, फूल गोभी आकार के मेघ इधर भी बनेंगे। तो आप बोलोगे सर दोनों में फर्क क्या है, इन दोनों के अंदर फर्क क्या है, इन दोनों के बीच का फर्क क्या है, वल्केनियन और विसुवियस। तो विसुवियस के अंदर, इधर इस विसुवियस के अंदर, इस विसुवियस के अंदर गैसों की तीव्रता अधिक है, गैसों की तीव्रता अधिक है।
किसकी तुलना में? वल्केनियन की तुलना में। और इसको प्लीनी, प्लीनियन तुल्य क्यों बोले जाते हैं? पहले प्लीनी महोदय थे, सबसे पहले उन्होंने इसको ऑब्जर्व किया था, उन्हीं के नाम पे इसको हम प्लीनियन तुल्य ज्वालामुखी भी बोलते हैं। और लास्ट टाइप का ज्वालामुखी हो गया आइसलैंड तुल्य ज्वालामुखी। ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ये मध्य अटलांटिक कटक के ऊपर है और हॉटस्पॉट के ऊपर पड़ता है, वॉल्केनिक रूप से एक्टिव क्षेत्र है। यहाँ पे यदा कदा आपके ज्वालामुखी विस्फोट होते रहते हैं। तो सेंट्रल केंद्रीय उद्गार के आधार पे आपके ज्वालामुखी है, हवाई तुल्य, स्ट्रम्बोली तुल्य, वल्केनियन, ये ये सबसे ज्यादा विनाशकारी। अगर मैं आपसे पूछूं सबसे ज्यादा विनाशकारी कौन सा है, सर्वाधिक विस्फोटक कौन सा है, कौन बच्चा बताएगा मुझे सर्वाधिक विस्फोटक कौन सा है? नाम लिखो, नाम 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 नाम। बेटा ये वाला है प्लीनियन। यूपीएससी 100% फंसाएगा। यूपीएससी अगर आपसे पूछेगा दोनों नाम देगा, वो पीलियन नाम भी देगा और वो प्लीनियन भी देगा, और आप पीलियन और प्लीनियन में आप उधर ही डूब जाओगे। तो याद रखना कौन सा है, पीलियन, पीलियन, प्लीनियन नहीं, पीलियन। देखो प्ली से याद रखो, प्ली मतलब याचिका, ऐसे रख लो याचिका, और याचिका करता कमजोर मान के चल लो कि कमजोर है थोड़ा सा, ये वाला पीलियन है। तो प्ली से याद रखना, प्ली वाला स्ट्रांग नहीं है, पीली वाला स्ट्रांग है। बाकी तो मैं टेस्ट सीरीज में आपको ये सारी चीजें रिवाइज कराऊंगा ही, डोंट वरी। फिर नेक्स्ट आ गए हमारे दरारी उद्गार वाला, है ना। दरारी उद्गार वाला क्या कहता है, जैसे वो हमारे सेंट्रल पाइप वाले थे, सेंट्रल वाले थे, उसमें तो सिंगल से ही निकल रहा था, है ना। ये था एक सेंटर पाइप था, ये मैग्मा चैम्बर था, यहां से ऊपर आ रहा था वो और इससे बाहर निकल रहा था। ये कह रहा है इसमें ऐसा नहीं है, इस वाले में जो फिशर टाइप का है, इस प्रकार के उद्गार में लावा एक छिद्र से नहीं निकलता है ना, बल्कि वो किसी दरार या कई दरारों से होकर निकलता है, बहुत सारी दरारों से होकर निकल सकता है। इसमें गैस और लावा की मात्रा कम होती है, तीव्रता कम होती है, इसलिए विस्फोटक ना होकर शांतिपूर्ण तरीके से, यह विस्फोटक नहीं है।
आ गई बात समझ में? गैसों की तीव्रता कम है, सिंगल वेंट से नहीं निकल रहा, इसको जिधर से रास्ता मिलेगा इधर, इसको इधर से मिला इधर से निकल जाएगा, इधर से इधर से इधर से, आराम से अपना काम कर रहा है, इसको किसी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, आराम से निकलेगा ये, देख लो आप। तो ये तो सेंटर पाइप वाला था, केंद्रीय वाला, ये किधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, जहां से दिखेगा उधर से निकल जाएगा। ये आप देख सकते हैं, बड़ा शांतिपूर्ण तरीके से निकलेगा ये, बड़ा शांतिपूर्ण तरीके से निकलेगा, इसको कोई टेंशन नहीं है, धीरे धीरे निकलेगा, इसको जिधर से निकलना होगा। फिर आया मैग्मा। आप जानते हो मैग्मा, बेसिकली आप पूछोगे मैग्मा जो अंदर से निकल के आ रहा है, ये जो मैग्मा है, ये वाला जो मैग्मा है, ये वाला, दिस इज, इसके अंदर क्या है, इस मैग्मा के अंदर क्या क्या है। ये मैग्मा जब बाहर आता है ये लावा के फॉर्म में आता है, मैग्मा जब बाहर आता है तो लावा के फॉर्म में, तो ये मैग्मा है सर, इस मैग्मा के अंदर क्या क्या है, चलो मैग्मा का कंपोजिशन दिखाता हूं आपको। मैग्मा के अंदर बेटा गैस भी है, ठोस भी है और द्रव, तीनों का मिश्रण है। तो एक काफी लचीला या लचीला पदार्थ है ये, और ये तेल की तरह तरल नहीं बल्कि गाढ़ा होता है, गाढ़ा। और सिलिका और जल इसके मेन कंटेंट होते हैं, सिलिका और जलवाष्प इसके मुख्य अवयव है। इसी से मैग्मा किस टाइप का है, तो मैग्मा एसिडिक भी हो सकता है, अम्लीय मैग्मा या सिलिका की, अम्ल या सिलिका की मात्रा के आधार पे हम मैग्मा को अब हम कैटेगराइज करेंगे। किसके बेस पे बेटा, अम्ल के आधार पे और सिलिका के आधार पे। तो आप ये देख सकते हैं, दिस इज, ये मैग्मा है जो लावा के रूप में आ रहा है। गरम है भाई, है ना, थोड़ी देर हाथ सेक ले, ठंडी हो रही है। ये देखिए स्लोली स्लोली धीरे धीरे चल रहा है, कोई टेंशन नहीं है। पतला है थोड़ा, दूर तक फैलेगा।
तो पहला है एसिडिक लावा, है ना, हमने बोला था ना सिलिका की मात्रा के आधार पे देखेंगे, सिलिका का कंटेंट देखेंगे। तो पहला है हमारा acidic, acidic lava. Acidic lava वो है जिसमें सिलिका की अधिक मात्रा होती है और ये गाढ़ा और चिपचिपा होता है। अब गाढ़ा है और चिपचिपा है तो ज्यादा दूर तक ये नहीं फैलने वाला, इसे धरातल पर अधिक फैलने का मौका नहीं मिलता, है ना। जैसे ही उद्गार हुआ साइड में जमा हो गया, गाढ़ा है चिपचिपा है, क्यों? सिलिका कंटेंट ज्यादा है, सिलिका ज्यादा है। तो ऐसे ही चार्ट बना लेना बेटा, एसिडिक, अम्लीय, अम्लीय वाले में क्या है, यहीं पे लिख लेना सिलिका ज्यादा है, सिलिका ज्यादा है, सिलिका ज्यादा है तो थिक है, ये ये थिक है, गाढ़ा है ये। सेकंड वाले को इसके बाजू में ऐसे लिख देंगे, ऐसे ही लिखना बेटा, वरना कंपैरिजन में लिखना, वरना पैराग्राफ में लिखोगे तो भूल जाओगे, कंफ्यूजन होगा इसको। सेकंड है बेसिक, तो यही बाजू में लिख लेना बेसिक, अम्लीय है या बेसिक या पैथिक, यहां इंग्लिश में लिख लेना एसिडिक, इसको लिख लेना बेसिक। बेसिक में क्या होगा, सिलिका कम है, ओके, और सिलिका कम है तो पतला ज्यादा है, दूर तक फैलेगा। अपेक्षा ज्यादा तरल होता है और पतला होता है, दूर तक जाएगा। तो धरातल पर दूर तक फैलता है, जिससे शंकु का निर्माण होता है, ढाल मंद होता है, इसका मंद ढाल होता है, चपटा शंकु बनेगा इससे, ओके। तो आप कुछ ज्वालामुखी और उनके देशों को देख लेते हैं। यूपीएससी ऐसा कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, एक तरफ ज्वालामुखी दे देगा, दूसरी तरफ देश दे देगा, पूछ लेगा कौन सा किस देश में है। ओजोस डेल स्लेडो अर्जेंटीना, ये लिस्ट बना लेना। Cotopaxi Ecuador, Chimborazo Ecuador, Popocatepetl ये मैक्सिको में है, मोनालोआ हवाई में, okay, Mount Cameroon Africa, Mount Elbrus Antarctica, Etna हो गया सिसली में, हैकला हो गया आइसलैंड में, लाकी हो गया आइसलैंड में, विसुवियस हो गया इटली में। ये ये लिस्ट बना लेना बेटा। स्ट्रम्बोली आपका इटली है, क्राकाटाओ ये आपका इंडोनेशिया। और बेटा जब बोलते हैं, जब क्राकाटाओ वाला विस्फोट हुआ था ना, इंडोनेशिया का जो क्राकाटाओ वाला विस्फोट हुआ था, इतना जबरदस्त विस्फोट हुआ था कि आसमान में कई किलोमीटर तक आपका जो ज्वालामुखी से जो निःसृत पदार्थ है उसके क्लाउड्स आ गए थे और हजारों किलोमीटर दूर तक आवाज सुनाई दी गई थी। और कई बार ज्वालामुखी विस्फोट इतना भयंकर होता है बेटा, भूकंप तक ला देता है। तो क्राकाटाओ उसी श्रेणी में है। अठारह में आया था इंडोनेशिया में क्राकाटाओ, अठारह और इतना भयंकर है कौन सा टाइप का होगा? अगर बताओ, अगर मैंने बोला ये इतना भयंकर था कि आसमान में कई किलोमीटर तक ज्वालामुखी डस्ट के और उसके पार्टिकल्स के क्लाउड बन गए थे, हजारों किलोमीटर तक इसकी आवाज आई थी इस ब्लास्ट की, तो ये कौन से टाइप का होगा? बताओ कौन से टाइप का है ये? पीलियन है या प्लीनियन है? आप बताओ मुझे, ये पीलियन है या प्लीनियन है? कौन से टाइप का है? ए, इसको मैंने लिखा ए, इसको मैंने लिखा बी, कौन से टाइप का है ये? ए या बी? ठीक है, क्राकाटाओ। यूपीएससी एक काम और भी कर सकता है बेटा, मेरे मन में अभी आया। यूपीएससी वैसे तो नहीं जाएगा, मैं होता तो बना देता ऐसे क्वेश्चन, अगर मैं होता तो ऐसा क्वेश्चन बना देता। यूपीएससी बनाएगा या नहीं बनाएगा, आप पे दया करेगा तो हो सकता है ना बनाए। वो आपसे एक प्रकार का क्वेश्चन पूछ सकता है, वो लिख सकता है निम्नलिखित ज्वालामुखियों को, ज्वालामुखी प्रकारों को उनके विस्फोटकता के, विस्फोटकता या गैसीय तीव्रता, गैसीय तीव्रता के घटते क्रम में लिखो। घटते दिख देगा या बढ़ते क्रम में लिखो। तो याद रखना बेटा, सबसे है सबसे कम तीव्रता। अगर मैं कहूं, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है बेटा, वो कुछ नहीं पता, वो यूपीएससी है, वो कुछ भी कर सकता है, वो यूपीएससी है, वो कुछ भी कर सकता है, है ना, वो कुछ भी कर सकता है, यूपीएससी है। तो तीव्रता देख लो और विस्फोटकता, घटता क्रम लिखते, बढ़ता क्रम देखते हैं हम, देखेंगे बढ़ता क्रम, इंक्रीजिंग ऑर्डर देखेंगे, इंक्रीजिंग ऑर्डर। इंक्रीजिंग में सबसे कम हवाई वाला ये सबसे कम विस्फोटक है, दूसरे में स्ट्रम्बोली, ये ये इससे ज्यादा है, तीसरे में आपका विसुवियस या वल्केनियन, वल्केनियन, वल्केनियन है इसका, इससे ज्यादा विस्फोटक है आपका पीलियन, पीलियन। ऐसे याद रखना बेटा, घटता पूछ ले बढ़ता पूछ ले, इसको ऐसे कर दे, घटता पूछ ले ऐसे, आप इसको ऐसे कर देना, घटता बढ़ता जो भी पूछे उसके हिसाब से सेट कर देना।
तो सबसे कम ये वाला है, बस ये याद रखना, कई बार इतने भर से भी हो जाएगा। सबसे कम ये वाला और सबसे ज्यादा विस्फोटक ये वाला। सबसे कम और ज्यादा का याद रखना, हो सकता है इतने से आपका एलिमिनेशन हो जाए, इतने से ही एलिमिनेशन हो जाए और आपका उत्तर निकल के आ जाए। ये सबसे कम है और ये सबसे ज्यादा है। उसके बाद कटमाई है अलास्का में, Rainier America, Shasta America, Fujiyama Japan, Taal कई बार आप सुनते हो टाल, फिलीपींस, ओके, मेयोन है फिलीपींस, ये तो करंट अफेयर में भी रहता है बेटा रेगुलर। ये ताल वाला हुआ, ये मेयोन हुआ। ईरान के अंदर देवबंद है, कोहो सुल्तान ये भी ईरान के अंदर, म्यांमार के अंदर पोप्पा है, एल्ब्रूज है जॉर्जिया के अंदर, किलिमंजारो हो गया तंजानिया के अंदर, केनिया के अंदर भी है। तो ये सब आपके, एक काम करना बेटा, जो आपका पेज होगा ना ए फोर साइज जिस पे आप पेज बना रहे होंगे, और जब आप शॉर्ट नोट्स बना रहे होंगे, है ना, जब आप शॉर्ट नोट्स बना रहे होंगे तो एक काम करना, उसमें यहां पे ये लिस्ट पूरी ऐसे इतने में लिस्ट बना लेना, बाकी अपना जो भी लिखना है वो इधर लिखते रहना, वो जो भी आपको लिखना है लिखते रहना। इधर बस ये बना लेना, एक तरफ लिख लेना ज्वालामुखी, दूसरी तरफ लिख लेना कंट्री, ओके, और एक ऐसे लिस्ट बना लेना, या जो भी है बाजू में लिखते चले जाना, इधर अपना काम करते रहना, ऐसे चल जाएगा ये आपका काम, इतने भर से काम हो जाएगा। ओके, एक ही पेज पे मत बनाना, कंफ्यूजिंग हो जाएगा। कोशिश करो एक पेज पे जित, देखो आपको पढ़ाई में बेटा पता है कब मजा आता है, पढ़ाई में मजा कब आता है, जब आपका कोई एक पेज हो, उस पे जितना ज्यादा आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा ना, पढ़ने में उतना आनंद आएगा। आपको पता है पूरे पेज पे दस नाम आपने कुल लिख रखे हैं, नींद आ रही है पेज पलटते टाइम ही, एक पेज पे आपने इतनी सारी इंफॉर्मेशन लिखी है, पढ़ने में रस आ गया, अरे भाई ये पेज है ना, है ना, देखो तो उस पेज को लगे हाँ भाई इसके अंदर पावर है, पेज के अंदर इतना इंफॉर्मेशन है। कुछ बच्चे एक पेज पे लिखते हैं चार शब्द, ऐसे काम नहीं चलने वाला भाई। नेक्स्ट टॉपिक आ गया हमारा रॉक का, चट्टाने, यस रॉक्स। तो चट्टाने हम देखेंगे, आग्नेय चट्टाने, अवसादी चट्टाने, कायांतरित चट्टाने। बढ़िया जबरदस्त टॉपिक है ये हमारा, शानदार जबरदस्त अद्भुत टॉपिक है। अवसादी चट्टाने भी देखेंगे, फिर कायांतरित चट्टाने देखेंगे, लेकिन आज नहीं देखेंगे, कल देखेंगे। कल है सैटरडे।
कल है सैटरडे बेटा, और कल मुझे अर्जेंट वर्क है, अर्जेंट वर्क की वजह से 2 पीएम वाली क्लास नहीं होगी, 2 पीएम वाली क्लास नहीं होगी, लेकिन हमारी इवनिंग का जो 6 पीएम वाला है भूगोल के योद्धा, भूगोल के योद्धा ये होगी, भूगोल के योद्धा ये वाली क्लास यस है, ये वाली क्लास नहीं होगी, मुझे थोड़ा अर्जेंट काम है बेटा। और तो या 21 दिसंबर से शुरू हो चुका है भूगोल के योद्धा, और इसको आप रेगुलर करते रहे भूगोल के योद्धा को, काफी अच्छा इंप्रूवमेंट आएगा। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का प्लस कोर्स मेरा 16 दिसंबर सुबह 9 बजे से शुरू हो चुका है, आप आके देख सकते हैं। अभी 4-5 ही सेशन हुए हैं। आज रात 12 बजे से पहले कोई भी बच्चा मेरा रेफरल कोड नवीन वन इस्तेमाल करके Subscription लेगा, बड़ा डिस्काउंट है और 3 महीने का फ्री Subscription मिल रहा है। और नवीन वन कोड लगाओगे 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको और मिलेगा। तो कोड सही लगाना जरूरी है, अगर आप चाहते हो कि इस जर्नी में मैं आपके साथ रहूं तो सही कोड का लगना बहुत ज्यादा जरूरी है। जो भी बच्चे लोन के जरिए एडमिशन ले रहे हैं, लोन टीम को साफ साफ बोल देना, चाहे 50 बार बोलना पड़े। कुछ बच्चे 50 बार नवीन सर बोलते हैं, मैं कहता हूं नवीन सर चाहे एक बार बोलो, नवीन वन कोड 50 बार बोलना है आपको, ठीक है। सेम आप geography optional paper 1 paper 2 ये कंप्लीट हो चुका हमारा, कंप्लीट है, कंप्लीट Geography ऑप्शनल हिंदी माध्यम में पूरा हो चुका है। जो बच्चे 2023, 24, 25 जो भी टारगेट है बेटा इसको ज्वाइन कर लो। आंतरिक सुरक्षा कंप्लीट है ये कोर्स मेरा, ये भी आप देख सकते हो, और ये मेरे कोर्सेज की डिटेल देख सकते हो बेटा। स्पेशल क्लास पे चल रहा है हमारा भूगोल के योद्धा इवनिंग में 6 पीएम पर, ये आप आइए और जरूर देखिए। प्लस कोर्स में Geography ऑप्शनल हिंदी माध्यम कंप्लीट है, एथिक्स कंप्लीट है, आंतरिक सुरक्षा कंप्लीट है, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी ये कंप्लीट ये चल रहा है। Geography जीएस जैसे एनवायरमेंट एंड होगा उसके बाद Geography जीएस शुरू हो जाएगा। रेफरल कोड नवीन वन ही आपको इस्तेमाल करना है, ये ध्यान रखें। फ्री क्लासेज है, डिजास्टर मैनेजमेंट, एसे राइटिंग, नैतिकता की अदालत, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सेशंस है ये। यहाँ पे आके आप ऐप पे आके फ्री देख सकते हैं इनको, या तो गूगल प्ले से डाउनलोड कर लेना ऐप को या ऐप स्टोर से। लास्ट माइल प्रोग्राम है उन बच्चों के लिए जिन्होंने 2022 की मुख्य परीक्षा पास कर ली है, इंटरव्यू की कॉल आ गई है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सेशन है। डेफ एनालिसिस होगा, ऑनलाइन प्रिपरेशन होगी, करंट अफेयर की स्टेट वाइज एनालिसिस है, मॉक इंटरव्यू है, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन फीडबैक है, इंटरेक्टिव सेशंस होंगे आपके टॉपर्स से, सर्विंग ब्यूरोक्रेट्स के साथ, हाई क्वालिटी वीडियो मिलेगी इंटरव्यू के बाद आपको। पैनलिस्ट में ब्यूरोक्रेट्स, टॉप एडुकेटर्स और प्रोफेसर्स रहेंगे, तो आप इसका बेनिफिट लीजिए। इवनिंग में 6 पीएम पर मिलते हैं, 6 पीएम पर भूगोल के योद्धा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। कल सुबह 9 बजे प्लस की क्लास में मिलेंगे एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी, और कल इवनिंग में 6 पीएम पर भी भूगोल के योद्धा पे मिलेंगे। मंडे से वापस से हमारी क्लास शुरू हो जाएगी। Don't worry, bye bye, take care.